नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल AK All-Rounder में। दोस्तों आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे how to crack JSSC CGL in first attempt. JSSC CGL first attempt में कैसे क्रैक करें इसके बारे में डिस्कस करेंगे। लास्ट स्ट्रेटजी प्लान के बारे में डिस्कस करेंगे। इसी वीडियो में एग्जाम अपडेट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो के एंड तक बने रहेंगे और ध्यान से एक एक पॉइंट को समझने का प्रयास करेंगे। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए सबसे पहले आपको उस एग्जाम का एग्जाम पैटर्न्स पता होना चाहिए, उस एग्जाम का सिलेबस पता होना चाहिए, यानी कि उस एग्जाम का एग्जाम पैटर्न क्या है, सिलेबस क्या है, यह आपको पता होना चाहिए। आपको बता दें कि JSSC CGL का सिलेबस आपको बता दिया गया है। अगर आप नहीं देखे होंगे तो प्ले लिस्ट में जाकर Jharkhand GK for JPSC and JSSC folder open करके आप सिलेबस को अवश्य देख लेंगे। तो चलिए सबसे पहले डिस्कस करते हैं आज के इस वीडियो में एग्जाम पैटर्न्स यानी कि परीक्षा के स्वरूप के बारे में। आपको बता दें कि आपका जो एग्जाम होगा वह O M R based exam होगा, यानी कि ऑफलाइन एग्जाम होगा। और वहीं आपको बता दें कि परीक्षा एक चरण यानी कि मुख्य परीक्षा मिली जाएगी। आपको बता दें कि पीटी मेंस की जगह सिंगल एग्जाम होगा और वह होगा मेंस एग्जाम। और आपको बता दें कि परीक्षा में सभी प्रश्न जो होंगे वह एमसीक्यू होंगे, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। एक प्रश्न का पूर्ण अंक जो होगा वह तीन होगा। प्रत्येक सही उत्तर के लिए थ्री मार्क्स दिए जाएंगे और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक मार्क्स जो है उसकी कटौती की जाएगी, याद रखेंगे। और भाषा विषयों को छोड़कर अन्य विषयों के प्रश्न पत्र जो होंगे वह हिंदी एवं अंग्रेजी भाषा में होंगे। और वहीं आपको बता दें कि जो आपका मुख्य परीक्षा होगा यानी कि जो मेंस एग्जाम होगा, सिंगल एग्जाम होगा, मुख्य परीक्षा के लिए तीन पत्र होंगे और यह परीक्षा तीन पालियों में ली जाएगी। प्रत्येक पत्र की परीक्षा के लिए आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा। पेपर वन के लिए दो घंटे, पेपर टू के लिए दो घंटे और पेपर थ्री के लिए दो घंटे, यानी कि दो दो घंटे का समय तीनों पेपर के लिए, तीनों पत्र के लिए दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं पेपर वन की यानी कि भाषा ज्ञान की। आपको बता दें कि इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होगा एक सौ बीस, टोटल टाइम ड्यूरेशन होगा टू आवर का। और इसमें हिंदी भाषा ज्ञान से साठ प्रश्न होंगे और अंग्रेजी भाषा ज्ञान से साठ प्रश्न होंगे। और आपको बता दें कि हिंदी और इंग्लिश यानी कि हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज दोनों को जोड़कर आपको थर्टी परसेंट मार्क्स लाना, क्वालिफाइंग मार्क्स लाना अनिवार्य होगा, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों को जोड़कर तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। और यह पेपर वन जो होगा वह क्वालिफाइंग नेचर का होगा। इसका जो अंक है वह मेरिट लिस्ट के निर्धारण में नहीं जोड़ा जाएगा, याद रखेंगे। और वहीं आपको बता दें कि JSSC CGL का जो फॉर्म फिलअप हुआ है उसमें वैसे कैंडिडेट्स फॉर्म को फिलअप किए हैं जो ग्रेजुएशन पास है, यानी कि जो ग्रेजुएशन पास है वही इस फॉर्म को फिलअप किए हैं। तो हिंदी और इंग्लिश, अगर आप ग्रेजुएशन ठीक ठाक ढंग से पढ़े हैं तो हिंदी और इंग्लिश दोनों मिलाकर तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना यह आपके लिए बहुत ही आसान है। यानी कि अगर आप चोरी चबारी करके ग्रेजुएशन पास नहीं किए हैं, ठीक ढंग से अगर पास किए हैं तो आप हिंदी और इंग्लिश को बहुत ही आसानी से पास कर सकते हैं। यानी कि पेपर वन आपका जो क्वालिफाइंग नेचर का है आप इसे बहुत ही आसान तरीके से पास कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं पेपर टू की, जिसमें जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा से टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होगा। टोटल टाइम ड्यूरेशन की अगर बात करें तो टू आवर का होगा।
सभी क्वेश्चंस थ्री मार्क्स के होंगे, सभी क्वेश्चंस एमसीक्यू होंगे, यानी कि सौ या तीन सौ मार्क्स का होगा और इसका मार्क्स जो है वह मेरिट लिस्ट में ऐड किया जाएगा। आपको बता दें कि इसमें आपको 30 प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, लेकिन आपको बता दें कि 30 प्रतिशत पेपर टू में सिर्फ अंक प्राप्त करने से ही आपका दाल नहीं गलेगा। पेपर टू में आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना होगा। और आपको बता दें कि पेपर टू में जो बारह भाषा है उसमें सबसे ज़्यादा जो भाषा स्टूडेंट्स लिए हैं वह है खोरठा और नागपुरी। खोरठा और नागपुरी लेने वाले कैंडिडेट्स की संख्या सबसे ज़्यादा है। और आपको बता दें कि इसमें आपको 90 प्लस स्कोर करना अनिवार्य होगा, यानी कि 90 प्लस क्वेश्चंस को करेक्ट करना अनिवार्य होगा। और यह जो टेस्ट सीरीज चल रहा है उसमें यह साफ दिख रहा है कि 90 से ज़्यादा क्वेश्चंस को सही कर रहे हैं 100 में, और यह बहुत ही आसानी से कर पा रहे हैं। और आपको भी अगर सिलेक्शन लेना है तो आपको भी जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा में 90 प्लस यानी कि 90 प्लस क्वेश्चंस को करेक्ट करना होगा, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट मोस्ट निर्णायक पेपर थ्री की। पेपर थ्री की अगर बात करें तो इसमें सामान्य ज्ञान से क्वेश्चंस होंगे, जिसमें कुल प्रश्न यानी कि टोटल क्वेश्चंस होगा 150। टोटल टाइम ड्यूरेशन की अगर बात करें तो टू आवर का होगा। इसमें सामान्य अध्ययन से 30 प्रश्न होंगे, सामान्य विज्ञान से 20 प्रश्न होंगे, सामान्य गणित से 20 प्रश्न होंगे, मानसिक क्षमता जांच से 20 प्रश्न होंगे, कंप्यूटर का ज्ञान से 20 प्रश्न होगा और झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान से 40 प्रश्न होंगे। आपको बता दें कि अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं, इंग्लिश मीडियम से अगर आपकी शिक्षा दीक्षा हुई है तो आपका जो है सामान्य विज्ञान, सामान्य गणित, मानसिक क्षमता जांच और कंप्यूटर ज्ञान, इसमें आपका स्कोर जो है वह फुल होना चाहिए, यानी कि कंप्लीट इसमें आपका मार्क्स उठना चाहिए। कंप्लीट 20 क्वेश्चन साइंस में, 20 क्वेश्चन मैथ में, 20 क्वेश्चन रीजनिंग में और 20 क्वेश्चन कंप्यूटर में 100 परसेंट करेक्ट होगा। फिर आप किसी भी मीडियम के स्टूडेंट्स हो, अगर आपका साइंस बैकग्राउंड है तो आपका मैथ, साइंस और रीजनिंग में फुल स्कोर होना चाहिए और इसके अलावा आपका कंप्यूटर में भी 18 प्लस स्कोर होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान की। आपको बता दें कि इससे 40 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें चार से पाँच क्वेश्चन होगा करंट अफेयर्स का। आपको बता दें कि इसके लिए आपको दिन रात एक नहीं करना है। अगर आप न्यूज़पेपर डेली पढ़ते हैं तो 50 परसेंट आपका करंट अफेयर्स यहीं से कवर हो जाता है। आपको बता दें कि यह चार से पाँच क्वेश्चंस के लिए आपको ज़्यादा इस पर समय नहीं देना है। एग्जाम से 10 दिन पहले आपको झारखंड का करंट अफेयर्स पढ़ना है। और वहीं आपको बता दें कि समान अध्ययन से तीस प्रश्न जो पूछे जा रहे हैं इसमें तीस में तीस लाना इतना आसान नहीं है, इसलिए आपको समान अध्ययन में twenty to twenty five question correct करना होगा। आपको बता दें कि यहाँ भी आपको करंट अफेयर्स से चार से पाँच क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और आपको करंट अफेयर्स एग्जाम से दस दिन पहले पढ़ना है। करंट अफेयर्स में ज़्यादा आपको समय नहीं देना है। आपको बता दें कि यहाँ जो सबसे ज़्यादा स्कोरिंग जो एरिया है वही पर आपको फोकस करना होगा, यानी कि आपको साइंस में 20 आउट ऑफ 20 लाने का प्रयास करना होगा, मैथ में 20 आउट ऑफ 20 क्वेश्चंस करेक्ट करने का प्रयास करना होगा, मानसिक क्षमता जांच में आपको 20 आउट ऑफ 20 क्वेश्चंस करेक्ट करने का प्रयास करना होगा, कंप्यूटर का ज्ञान से आपको 18 प्लस क्वेश्चंस करेक्ट करने का प्रयास करना होगा, यानी कि 20 क्वेश्चंस में 18 प्लस आप कंप्यूटर का ज्ञान से करेक्ट करने का प्रयास करेंगे। टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएंगे। आपको बता दें कि सभी सब्जेक्ट का टेस्ट सीरीज लगभग लगभग कंप्लीट हो गया है, जिसमें लैंग्वेज पेपर का ग्यारह टेस्ट सीरीज टोटल होने वाला है, यानी कि ग्यारह सौ क्वेश्चन जो होगा उसमें छः सौ क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। सातवां टेस्ट जो होगा वह संडे को होगा पेपर टू का। और इसके अलावा आपको बता दें कि बाकी टेस्ट सीरीज जो बचा हुआ है, जो अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, झारखंड जी के एंड करंट अफेयर्स का टेस्ट सीरीज वो अभी चल रहा है और वो अभी आपको एग्जाम से पंद्रह दिन पहले आपके सभी टेस्ट सीरीज कंप्लीट हो जाएंगे। इसके अलावा सभी सब्जेक्ट के टेस्ट सीरीज कंप्लीट किए जा चुके हैं। और वहीं आपको बता दें कि JSSC CGL में पेपर टू और पेपर थ्री का जो मार्क्स है वह ऐड किया जाएगा, लेकिन आपको बता दें कि पेपर थ्री ही निर्णायक होगा। पेपर थ्री जिसका अच्छा होगा उसी का रिजल्ट होगा। पेपर टू में 95% स्टूडेंट्स का मार्क्स अच्छा आ रहा है, यानी कि पंचानवे परसेंट से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स का, कैंडिडेट्स का जो मार्क्स है वह टेस्ट सीरीज में अच्छा रहा। पेपर थ्री में उनका परिस्थिति, उनका स्थिति बहुत ही खराब है, बहुत ही दयनीय है। आपको पेपर थ्री पे विशेष फोकस करना होगा, खासकर साइंस में, मैथ में, रीजनिंग में, कंप्यूटर में फुल स्कोर करने का प्रयास करेंगे। इसके अलावा समान अध्ययन में आप बीस से पच्चीस क्वेश्चन करेक्ट करने का प्रयास करेंगे और झारखंड राज्य से संबंधित जो प्रश्न है उसमें पैंतीस प्लस क्वेश्चंस करेक्ट करने का प्रयास करेंगे। आपको बता दें कि समान अध्ययन में आप फुल में फुल स्कोर नहीं कर सकते हैं। झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान में आप चालीस में चालीस क्वेश्चंस करेक्ट नहीं कर सकते हैं। एक दो करंट अफेयर्स इधर उधर से पूछ ही देगा, इसलिए आपको जो स्कोरिंग एरिया है जहां से आप हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ मार्क्स को उठा सकते हैं उस एरिया पे आप विशेष फोकस करेंगे। यानी कि आपका साइंस हो, मैथ हो, रीजनिंग हो और कंप्यूटर हो, इस पर आपका हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ मार्क्स आना चाहिए। इसके बाद आप झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान पे फोकस करेंगे, समान अध्ययन के सिलेक्टेड टॉपिक्स को आप पढ़ेंगे। और आपको बता दें कि आप करंट अफेयर्स पे ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करेंगे। करंट अफेयर्स एग्जाम से दस दिन पहले आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट की। आपको बता दें कि सामान्य ज्ञान परीक्षा में तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। आपको बता दें कि तीस प्रतिशत सिर्फ अंक प्राप्त करने से आपका दाल नहीं गलेगा। पेपर टू और पेपर थ्री दोनों को जोड़कर आपका रिजल्ट तैयार किया जाएगा, यानी कि पेपर टू और पेपर थ्री दोनों में आपको मार्क्स उठाना होगा। और पेपर टू में 95% कैंडिडेट जो है वह मार्क्स उठा पा रहे हैं। पेपर थ्री में आपको विशेष फोकस करना होगा रिजल्ट लेने के लिए, यही सबसे बड़ा निर्णायक साबित होने वाला है। और वहीं आपको बता दें कि पेपर वन जो है यानी कि भाषा ज्ञान है वह क्वालिफाइंग नेचर का है, उसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों को मिलाकर आपको तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। और वहीं आपको बता दें कि इससे कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी नियुक्ति के लिए चयन हेतु असफल या अयोग्य माने जाएंगे तथा ऐसे अभ्यर्थियों के पत्र टू एवं पत्र थ्री का मूल्यांकन नहीं किया जा सकेगा। यानी कि जो पेपर वन में यानी कि हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज में तीस प्रतिशत अंक प्राप्त नहीं कर पाए, दोनों को जोड़कर पेपर वन में हिंदी और इंग्लिश में, तो उनका पेपर टू और पेपर थ्री का जो कॉपी है वह चेक नहीं होगा। याद रखेंगे पेपर वन में तीस प्रतिशत अंक लाकर प्राप्त करके आपको क्वालिफाई करना होगा और पेपर टू और पेपर थ्री में मार्क्स ज़्यादा लाना होगा ताकि आपका मेरिट में नाम ऊपर हो सके।
आपको बता दें कि अगर आप पेपर वन में तीस प्रतिशत अंक लाकर क्वालिफाई कर गए, पेपर टू में आपका तीस प्रतिशत से कम अंक है तो आपका पेपर थ्री का जो कॉपी है वह चेक नहीं किया जाएगा। साफ साफ शब्दों में यहाँ लिखा हुआ है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं जहाँ सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स परेशान है। फ्रेंड्स आपको बता दें कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में पॉइंट नंबर ट्वेंटी टू में लिखा हुआ है कि माननीय झारखंड उच्च न्यायालय में दायर डब्ल्यू पी एस नंबर अड़तीस सौ चौरानवे स्लैश दो हज़ार इक्कीस रमेश हंसदा एवं अन्य बनाम झारखंड राज्य एवं अन्य में पारित अंतिम आदेश इस विज्ञापन के अंतर्गत की गई अनुशंसाएं या नियुक्तियां प्रभावित होंगी। यही सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स परेशान है कि कहीं यह नियुक्ति प्रभावित न हो जाए। आपको बता दें कि यह जो नियुक्ति है जेएसएससी का जो भी मामला है वह कोर्ट में है, न्यायालय में। और वहीं आपको बता दें कि पेपर टू में हिंदी और इंग्लिश ऐड करने से किसी प्रकार का कोई उतार चढ़ाव आपको देखने को नहीं मिलेगा। जिनकी तैयारी अच्छी है, यानी कि जो पहले से तैयारी करते आ रहे हैं वही बाजी मारेंगे, याद रखेंगे। आपको बता दें कि हिंदी और इंग्लिश अगर ऐड होगा तो फॉर्म में एडिट करने का आपको ऑप्शन दिया जाएगा, यानी कि लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन दिया जाएगा, फॉर्म में एडिट करने का ऑप्शन आपको आयोग के द्वारा दिया जाएगा। और वहीं आपको बता दें कि बहुत से स्टूडेंट्स परेशान है कि इसमें लाखों की संख्या में फॉर्म जो है वह फिलअप हुए हैं। आपको बता दें कि इससे आपको डरना नहीं है। आपको बता दें कि पचास परसेंट वैसे कैंडिडेट्स फॉर्म को फिलअप करते हैं जिन्हें पढ़ाई लिखाई से कोई मतलब नहीं, यानी कि जिन्हें पढ़ाई लिखाई इस पर उतना ध्यान नहीं देते हैं और फॉर्म को भर देते हैं सिर्फ। आपको बता दें कि इस पचास में आपको पचास परसेंट जो बच रहा है इसमें तीस परसेंट वैसे कैंडिडेट्स हैं जो इरेगुलर है पढ़ाई में, यानी कि कभी कभी पढ़ाई करते हैं या फिर कोई छोटा मोटा जॉब करते हैं या फिर प्राइवेट जॉब करते हैं या फिर वे इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं, वो भी फॉर्म को बहुत ही बढ़ चढ़ कर इस बार फॉर्म को फिलअप किए हैं कोविड की वजह से। और ट्वेंटी परसेंट वैसे कैंडिडेट्स हैं जो पूरे सीरियस है और आपका टक्कर यही ट्वेंटी परसेंट स्टूडेंट से ट्वेंटी परसेंट कैंडिडेट से होने वाला है। इसलिए आप जम कर पढ़ाई करेंगे, आप यह पचास परसेंट को नहीं देखेंगे और आपको भीड़ को नहीं देखना है, आपको सीट को देखना है। आपको चाहिए मात्र एक सीट, इसलिए आप अपना पूरे डेडिकेशन के साथ, पूरा फोकस के साथ अपने एम पे, अपने टारगेट पर ध्यान देंगे और आप पढ़ाई करते रहेंगे और किसी भी प्रकार के वाद विवाद से, निगेटिविटी से आप बचने का प्रयास करेंगे। आपको बता दें कि झारखंड में नियोजन नीति की बात हो या जेएसएससी नई नियमावली की बात हो, आपको बता दें कि दोनों में विसंगतियां हैं। हिंदी और इंग्लिश ऐड करने की बात हो या फिर टेन ट्वेल्व झारखंड से होने की बात हो, आपको बता दें कि इस पर आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। आपका काम है कि चुपचाप आप अपना पढ़ाई पर पूरा फोकस करेंगे, जो भी होगा बाद में देखा जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं JSSC CGL exam date के बारे में कि आखिर एग्जाम कब तक होने की संभावना है। आपको बता दें कि JSSC CGL का जो एग्जाम है वह जुलाई के लास्ट वीक से जुलाई के लास्ट वीक से अगस्त के फर्स्ट वीक में होने की संभावना है। आपको बता दें कि अगर न्यायालय के द्वारा यह आदेश दिया जाता है कि लैंग्वेज पेपर यानी कि पेपर टू में हिंदी और इंग्लिश को जोड़ने के लिए, तो आपको फॉर्म एडिट करने का ऑप्शन दिया जाएगा और ऐसे में आपका एग्जाम जो है वह वन मंथ डिले हो जाएगा और ऐसे में आपका एग्जाम जो है वह सितंबर में चला जाएगा। यानी कि अगर हिंदी या इंग्लिश ऐड करने का फॉर्म एडिट करने का ऑप्शन आएगा तो यह एग्जाम जो है वह सितंबर में चला जाएगा। लेकिन आपको इन सभी चीज़ों से ज़्यादा परेशान नहीं होना है। आप अपना पूरा फोकस, आप अपना पूरा डेडिकेशन के साथ अपनी पढ़ाई करते रहेंगे, आप अपनी तैयारी में लगे रहेंगे और आपको JSSC CGL first attempt में ही आपको क्रैक करना होगा। आपको बता दें कि JSSC CGL आपको क्रैक करना ही होगा। अपने भाई के मान सम्मान के लिए दिन रात एक कर देना, अपने भाई के मान सम्मान के लिए दिन रात एक कर देना और दुनिया को दिखा देना कि जो ताकत तुम में है, जो ताकत तुम में है वह औरों को पैदा होने में अभी वक्त लगेगा। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।